जिन्दाबाद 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 याद है इनकी सरकार आप देख रहे हैं दखल लिए चतरपूर प्रशाशन मोदी की 24 नवंबर को होने वाली सभा की तैयारियों में जुटा हुआ है प्रधान मंत्री बीजेपी का प्रचार करने 24 नवंबर को चतरपूर के बाबुराम चतरवेदी स्टेडियम में सभा लेने जा रहे हैं वोटिंग के दिन करीब आ गए हैं सभी स्टार प्रचारक अपनी पूरी ताकत चुनाव के अंतिम समय में जोगते जा रहे हैं प्रधान मंत्री नरेन मोदी चतरपूर में 24 नवंबर को आने वाले हैं जहां मोदी बीजेपी के प्रत्याशी अर्चनाज सिंग को वोट देने की जनता से अपील करेंगे प्रधान मोदी 24 तारिक को चतरपूर के बाबुराम चतरविदी स्टेडियम में जनसभा को संबोधित करेंगे इसी को लेकर प्रशाशन अपनी तैयारियों में जुटा हुआ है आप देख रहे है दखल न्यूज याद है इनके सरकार दस सालों में बूंद बूंद के लिए तरसा दिया था फसलों को खेत बंजर दिखने लगे थे दर्द तो हमारा सिफ शिवराज ने समझा किसान का बेटा है ना गाउं गाउं में नहर और विजली ले आया वो अरे पानी खाद और यूरिया तक के लिए तरसा दिया था इन्होंने किसानों को माफ करो महराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार जब ये दिल्ली में बैट कर बुलचर्रे उड़ा रहे थे ना तब एक शिवराज भाईया ही थे जो हमारी लालियों की पढ़ाई लिखाई उनके शादी ब्या की फिकर मामा बन कर कर रहे थे आधी आबादी का दर्द समझ में नहीं आता था इने अरे माफ करो महराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार जब ये चांदी के बरतनों में दावते उड़ा रहे थे ना तब शिवराज ही था जो एक रुपे किलो में अनाज और दो सो रुपे में बिजली देने में जोटा हुआ था गरीब का पेट भरना तो दूर की बात दस सालों में कमर तोड़ दी थी इन लोगों ने माफ करो महराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार ये वही लोग है जो गरीबों की टपकती छते देखकर अपना मुँ फेर लिया करते थे वो तो मोदी आया तब जाकर हमारे सर पर पक्की छते आए हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार ये जब बुजुर्गों से पैर छुआ कर चौड़े हुए जा रहे थे ना तो हमारा शिवराज उन्ही बुजुर्गों को माबाप मान के तीर्थी अत्रा करवा रहा थे हाच वोट लेने की बारी आई तो बुजुर्गों को गले लगाने का ठोंग कर रहे हैं ये लोग ए माब करो माहराज हमारा नेता तो शिवराज